अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सदफ साजिद, मैं हूं क्लिनिकल डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट और मैंने एमफिल किया हुआ है कम्युनिटी हेल्थ एंड न्यूट्रिशन में और इस्लामाबाद में मेरा क्लिनिक है। आपकी स्क्रीन पर मेरे क्लिनिक का नंबर और कॉन्टैक्ट का एड्रेस वो शो हो रहा है। अगर आप अपनी न्यूट्रिशन के हवाले से, अपनी सेहत के हवाले से कोई डाइट प्लान लेना चाहते हैं, कोई गाइडलाइन लेना चाहते हैं, तो आप उस नंबर पे कांटेक्ट करके अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आजकल जैसे आम का मौसम है और आम एक ऐसा फ्रूट है जो बहुत कम टाइम के लिए आता है और इसको फलों का बादशाह भी इसीलिए कहा जाता है कि इसका टेस्ट बहुत रिच है और बहुत स्वीटनेस है और बहुत ही एक मज़ेदार किस्म का फल है। लेकिन अब प्रॉब्लम यहाँ पर आती है कि शुगर के मरीज़ या ज़ियाबितस के मरीज़ जो होते हैं उनकी तरफ से ये एक आम क्वेश्चन है, क्या हम आम इस्तेमाल कर सकते हैं या क्या हमारी डाइट में आम हमें इस्तेमाल करना चाहिए? तो उसका जवाब है कि आप आराम से आम इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है। आप इसका एक्सपेरिमेंट भी अपने घर में कर सकते हैं क्योंकि जो शुगर के मरीज़ हैं उनके पास शुगर टेस्ट करने की पैरामीटर होता है, तो आप अपने ग्लूकोमीटर से एक टेस्ट छोटा सा कर सकते हैं अगर आपको इस चीज़ का फियर है कि आप आम खा सकते हैं कि नहीं। तो सबसे पहले क्या करें कि सुबह उठते ही अपनी फास्टिंग चेक करें, फास्टिंग के बाद आप आम खाएँ और आम के बाद की जो है वो अपना ग्लूकोमीटर पे अपना ग्लूकोज लेवल चेक करें, तो आपको ख़ुद आइडिया हो जाएगा कि वो आपकी बॉडी पर किस तरह से इफ़ेक्ट कर रहा है और उसका शुगर हाई हुआ है कि नहीं। क्योंकि अगर हम बात करें आम एक बहुत एक बहुत बड़ा एक फियर है, क्योंकि शायद इसकी मिठास, क्योंकि मिठास को लेकर लोग बहुत कंफ्यूज हैं कि इतना मीठा है तो पता नहीं इसके अंदर कितनी शुगर होगी। लेकिन शुगर के साथ साथ इसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो इतने ज़्यादा हैं और उनका इतने फ़ायदे हैं कि वो उस शुगर की जो मिठास है उसको भी कॉम्पनसेट कर देते हैं। तो हम देखते हैं आज के अगर आम है उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स वो होता है कि जब हम कोई भी फूड लेते हैं वो कितनी तेज़ी से हमारी जो है ग्लूकोज को स्पाइक करता है। जो फूड जिनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स साठ से ज़्यादा होता है या सत्तर से ज़्यादा होता है उनका इस्तेमाल वो डायबिटीज़ वाले लोग नहीं करते हैं क्योंकि वो एकदम से आपकी शुगर को बढ़ाता है। लेकिन अगर हम देखें कि आम की जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो चालीस से पचास के दरमियान में रहता है, क्योंकि आमों की बहुत सारी वेराइटीज़ हैं तो चालीस से पचास के दरमियान में रहता है, जो कि हम मीडियम में कंसिडर करते हैं। तो इसका मतलब है कि शुगर के मरीज़ आराम से इसको ले सकते हैं। इसकी बजाय अगर हम देखें कि हमारे मिसकॉन्सेप्शन बहुत ज़्यादा है कि हम वीट वाले बिस्किट ले रहे होंगे, नमकीन बिस्किट ये समझ कर ले रहे होंगे कि शुगर के पेशेंट आराम से ले सकते हैं, इसमें चीनी तो नहीं है ना। लेकिन अगर आप देखें कि उन एक बिस्किट के अंदर उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स सेवेंटी या सेवेंटी फाइव तक होता है। सेवेंटी फाइव का मतलब कि ये बहुत ज़्यादा शुगर को एकदम स्पाइक कर देता है।
और उसके अंदर कैलोरीज बहुत ज़्यादा हैं। तो आप आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम एक आम से तो डर रहे होते हैं, लेकिन हम दो से तीन बिस्किट आराम से खा लेते हैं, तो वो हमारी शुगर को कितना ज़्यादा हाई कर रहा होगा। इसी तरह ही अगर हम बात करें कि हमारी जो मल्टीग्रेन रोटी है उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 60 तक होता है, लेकिन अगर कोई बेसन की रोटी या बाजरे की रोटी बना के खा रहा है तो उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 50 तक है। तो आप देखें कि हम अगर रोटी के साथ भी कंपेयर करते हैं तो इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी बाजरा और बेसन की रोटी जो कि शुगर के मरीज़ों के लिए बेहतरीन है उसके ग्लाइसेमिक इंडेक्स के इक्वल जा रहा है। तो अब आप देखें कि आप खुद फैसला कर सकते हैं कि हमें आम का इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं। हाँ, लेकिन एक और चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें कि जब भी आप इस्तेमाल करें तो आप खाने के साथ इस्तेमाल नहीं करेंगे। और अगर आपको इसको और ज़्यादा बेहतरीन बनाना है तो आप ऐसा कर सकते हैं कि इसके साथ प्रोटीन का इस्तेमाल करें, किसी फ़ाइबर का इस्तेमाल करें। वैसे तो उस आम के अंदर अपना ही फ़ाइबर बहुत ज़्यादा होता है तो वो आपकी शुगर को स्पाइक नहीं करेगा, लेकिन अगर आपको फिर भी होता है तो आप उसके ऊपर नट्स, सेसमी सीड, आप उसके अंदर पम्पकिन सीड और आप उसके अंदर कोई मेलन सीड डाल के आप उसको एक अच्छा सा एक आपकी डेजर्ट टाइप बन जाता है, आप उसको खा सकते हैं। अब बात आती है क्वांटिटी की, क्योंकि आमों के साइज़ डिफरेंट है। तो आम आपने जो लेना है एक टाइम पर एक जो चाय की प्याली होती है उसके अंदर जितना आम आ सकता है, छोटा आम आ सकता है तो वो पूरा आप लेंगे, अगर सिंदड़ी या बड़ा आम है चौंसा तो वो वो मे बी हाफ आएगा। उतनी क्वांटिटी आपकी एक टाइम की रिक्वायरमेंट है। इससे आपकी ना शुगर बढ़ेगी और आप आराम से इस मौसम में आम का मज़ा भी ले सकते हैं।